साथियों नमस्कार, TEACHERSHIP में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आप सभी को गणेश चतुर्थी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। साथियों, आप सभी की बेहतर तैयारी हेतु आज इस video में हम छत्तीसगढ़ इतिहास से SUPER 30 क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो बार-बार cgvyapam व cgpsc के बहुत सारे एग्जाम में, परीक्षाओं में पूछा गया है। साथियों, तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे जो स्क्रीन में दिखाई दे रहे हैं साथियों कि छत्तीसगढ़ के प्रथम इतिहासकार कौन है। साथियों, इसमें ऑप्शन दिया है बाबू रेवाराम, ऑप्शन बी दिया है गोपाल मिश्रा, ऑप्शन सी दिया है कनिंघम और ऑप्शन डी दिया है लोचन प्रसाद पांडे। साथियों, सबसे पहले तो हम इनके ऑप्शनों को समझ लेते हैं। इनके जो ऑप्शन दिया है चारों ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन बनता है। साथियों, सबसे पहले तो आप देखिए ऑप्शन डी को, लोचन प्रसाद पांडे जी जो है छत्तीसगढ़ के प्रथम नाटककार है। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ के प्रथम नाटककार कौन है, तो वो है पंडित लोचन प्रसाद पांडे। और इनके जो, अ, नाटक है वो कालीकल है। याद रखिएगा साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ के जो प्रथम नाटक है उसका क्या नाम है, तो कालीकल। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद, अ, यदि हम देखें ऑप्शन सी की बात करें कनिंघम, तो ऑप्शन सी जो है याद रखिएगा साथियों, जो है ब्रिटिश सरकार के समय, ब्रिटिश शासन के समय ये महत्वपूर्ण इंजीनियर थे। वह भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का जनक भी माना जाता है। और यदि ऑप्शन बी देखा जाए साथियों गोपाल मिश्र, तो गोपाल मिश्र रतनपुर के राजा राजा सिंहदेव के दरबारी कवि थे। ये अपनी रचना खूब तमाशा में छत्तीसगढ़ी शब्द का प्रयोग किए थे। तो याद रखिएगा, ये दूसरा व्यक्ति थे जो छत्तीसगढ़ी शब्द का अपना, अपने रचना में प्रयोग किए थे। और प्रथम व्यक्ति यदि पूछा जाता है छत्तीसगढ़ी शब्द का प्रयोग करने वाले, तो वो व्यक्ति दलपत राव थे। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और वही ऑप्शन ए की बात करें जो कि महत्वपूर्ण है और यही हमारा प्रश्न का उत्तर भी है। याद रखिएगा साथियों, इन्हें रतनपुर का रत्न भी कहते हैं। बाबू रेवाराम को रतनपुर का रत्न भी कहते हैं। और साथ ही साथ बाबू रेवाराम छत्तीसगढ़ के एक प्रमुख कवि और इतिहासकार थे। इन्हें रतनपुर का रत्न भी कहते हैं। कलचुरी साम्राज्य में इन्होंने अपने कृत, उस समय जब कलचुरी साम्राज्य था तो उसमें अपने एक कृत, एक रचना किए थे विक्रम विलास में छत्तीसगढ़ी शब्द का इन्होंने भी प्रयोग किए थे। तो जो हम, ये पूछा जाएगा कि छत्तीसगढ़ के प्रथम इतिहासकार के नाम बताइए, तो याद रखिएगा वो है बाबू रेवाराम। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो उत्तर है बाबू रेवाराम है। अब चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ फोकस करते हैं साथियों। बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आने वाला है, ये बार बार पूछा जाने वाले प्रश्नों का संग्रह रहेगा साथियों, इसलिए बड़े ध्यान से देखिएगा video और video में बने रहिए साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ फोकस करते हैं।
तब इस क्वेश्चन में देखने वाले हैं साथियों, छत्तीसगढ़ का सबसे पुराना मंदिर है। ऑप्शन ए देखते हैं सिद्धेश्वर मंदिर, ऑप्शन बी शिव मंदिर, ऑप्शन सी देवरानी जेठानी मंदिर और ऑप्शन डी है चित्तावरी देवी मंदिर, चित्तावरी देव मंदिर। साथियों आप सभी को ऑप्शन देखकर यदि आप पढ़ चुके होंगे तो आपको पता भी होगा, कमेंट करके बता भी सकते हैं। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर है साथियों देवरानी जेठानी मंदिर। छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन मंदिर माना जाता है देवरानी जेठानी मंदिर। आइए इसके बारे में कुछ विशेष बिंदु देखते हैं। यह जो देवरानी जेठानी मंदिर है वो मनियारी नदी के तट पर स्थित है, याद रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है, आगे प्रश्न भी देखेंगे। मनियारी नदी जो है मन-, मनियारी नदी के तट पर स्थित देवरानी जेठानी मंदिर अमेरी कापा ताला गांव बिलासपुर में है। याद रखिएगा ताला गांव जो है साथियों बिलासपुर में आता है। यहाँ रुद्र शिव की प्रतिमा है जिसका निर्माण ग्यारह जीवों की आकृतियों से किया गया है। देवरानी जेठानी मंदिर पर भगवान शिव को समर्पित है। याद रखिए कि देवरानी जेठानी जो मंदिर है वो भगवान शिव को समर्पित है, जिन्हें रुद्र शिव भी कहते हैं। याद रखिएगा साथियों, यह जो है बिलासपुर से रायपुर रोड में आपको एक जगह जो है, जो सिक्स लाइन जो नेशनल हाईवे है उससे आपको डेढ़ से दो किलोमीटर जो है, अगर बिलासपुर से रायपुर तरफ जाएंगे तो आपको लेफ्ट साइड में मनियारी नदी जो सरगांव के पहले पड़ता है मनियारी नदी, उसके किनारे मिल जाएगा। देवरानी जेठानी मंदिर पाँचवीं छठवीं शताब्दी में सर्वपुरी रानियों द्वारा बनाया गया था। यह छग का सबसे प्राचीन मंदिर है जो नागर शैली लाल ईंट से निर्मित किया गया था। ये भी याद रखिएगा साथियों, जो नागर शैली लाल ईंट में निर्मित किया गया था और गुप्तकालीन मंदिर है। तो इस प्रकार के ये जो देवरानी जेठानी मंदिर के जो है विशेष बिंदु है। आगे बढ़ते हैं, इनसे बनने वाले और भी क्वेश्चन देखते हैं। देवरानी जेठानी मंदिर इनमें से किस भगवान को समर्पित है? तो अभी देखे हैं साथियों कि भगवान शिव को समर्पित है। खास बात यह है साथियों, ये बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, क्योंकि प्राचीन मंदिर है तो उनसे बनने वाले जो क्वेश्चन है वो बहुत सारे हैं। आगे बढ़ते हैं, मनियारी नदी के तट पर स्थित चर्चित पर्यटन स्थल जहाँ से रुद्र शिव की मूर्ति मिली है, तो ये ताला गांव है। याद रखिएगा, अभी हम डिटेल में ऊपर चर्चा किए हैं अमेरिकापा ताला गांव जो बिलासपुर जिले में आते हैं। तो याद रखिएगा ताला गांव जो है मनियानी, मनियारी नदी के तट पर स्थित है और रुद्र शिव की मूर्ति से मूर्ति से सुशोभित है, याद रखिएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, cgvyapam लोई लेबर इंस्पेक्टर में पूछा जा चुका है। डिंडनेश्वरी देवी का पूजित मंदिर इनमें से किस स्थल पर है? तो याद रखिएगा साथियों, यह जो इसका आंसर होगा वो है मल्हार। मल्हार जो है याद रखिएगा साथियों बिलासपुर जिले में ही आता है। तो मल्हार जो है देखा जाए मस्तूरी ब्लॉक है, तो यहाँ जो है डिंडनेश्वरी देवी का पूजित मंदिर है और इसके बारे में जो विशेष बिंदु हैं उस पर भी फोकस करते हैं। मल्हार जो है लीला लीलागर नदी के तट पर बिलासपुर जिले में स्थित एक प्राचीन एवं धार्मिक पर्यटन नगरी है। ये भी बहुत ही प्राचीन नगरी है, याद रखिएगा साथियों। यहाँ पर भी बहुत ही जो है पुराने पुराने मूर्ति मिला है, पुरातत्व विभाग के द्वारा इनको भी संरक्षण में रखा गया है, याद रखिएगा। मल्हार जो है लीलागर नदी के तट पर है, ये भी पूछा जा सकता है, जिसे प्राचीन काल में प्रसन्नपुर के नाम से भी जाना जाता है था। यहाँ डिंडेश्वरी माता का मंदिर, पातालेश्वर मंदिर, चतुर्भुजी विष्णु जी की प्रतिमा स्थित है। पूछा जा सकता है साथियों कि मल्हार में किस किस देवता का मंदिर है या देवी देवता का मंदिर है, तो याद रखिएगा डिंडेश्वरी माता का मंदिर, पातालेश्वर मंदिर, जहाँ पर शंकर भगवान का बहुत ही अच्छे से बनाया गया है पत्थरों से, नीचे अर्थात पातालेश्वर नाम से स्पष्ट है, थोड़ा नीचे जाना पड़ता है साथियों, बहुत भी बढ़िया जगह है। चतुर्भुजी विष्णु जी की प्रतिमा भी यहीं पर मिलते हैं। तो याद रखिएगा यहाँ पर भी बहुत सारे प्राचीन जो है मूर्ति मिला है साथियों खुदाई के दौरान, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है और इससे क्वेश्चन हमेशा बना है। माँ डिंडेश्वरी की शुद्ध काले ग्रेनाइट से बनी प्रतिमा से अनोखी ध्वनि निकलती है। तो याद रखिएगा माँ डिंडेश्वरी जो मंदिर है उसमें माँ डिंडेश्वरी की मूर्ति है वो शुद्ध काले ग्रेनाइट से बनी है, याद रखिएगा, इसे भी ये भी पूछा जा सकता है। पातालेश्वर मंदिर, पातालेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो अभी पढ़े हैं साथियों, मल्हार में पातालेश्वर मंदिर जो है स्थित है। ये भी जो है cgvyapam असिस्टेंट महालेखा 2015 पूछा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों। छत्तीसगढ़ का कांसी किस स्थान को कहते हैं? ऑप्शन ए है पीथमपुर, ऑप्शन बी है खरौद, ऑप्शन सी है अड़भार और ऑप्शन डी है राजिम। निश्चित रूप से यदि आप पढ़ चुके होंगे साथियों तो आपको ऑप्शन पत, ऑप्शन देखते ही मालूम हो गया होगा कि छत्तीसगढ़ का कांसी जो है खरौद को बोला जाता है, याद रखिएगा। अब हम इसके विशेष बिंदु पर ध्यान देते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है विशेष बिंदु। छत्तीसगढ़ का कांसी खरौद को कहा जाता है। यह राज्य के जांजगीर चांपा जिले में स्थित एक नगर है। यहाँ एक दुर्लभ शिवलिंग स्थापित है जिसे लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा साथियों, ये भी पूछा जा सकता है कि लक्ष्मणेश्वर जो महादेव का मंदिर है वो कहाँ है, तो खरौद है, इसको भी याद रखिएगा, ये पूछा भी गया है कई बार। इसके अलावा यहाँ कई और ऐतिहासिक मंदिरें हैं जिसके कारण इसे छत्तीसगढ़ का काशी भी कहा जाता है। अब देखते हैं सबरी मंदिर कहाँ स्थित है। ऑप्शन ए है खरौद, ऑप्शन बी है शिवरी नारायण, ऑप्शन सी है झलप, ऑप्शन डी है दंतेवाड़ा। तो याद रखिएगा साथियों, सबरी मंदिर जो है खरौद में ही है, इसका भी आंसर जो है ऑप्शन ए होगा। निश्चित रूप से आप इसका आंसर देखते ही चौंक गए होंगे क्योंकि सबरी मंदिर जो है शिवरी नारायण में है, ऐसा हो सकता है आपके मन में, लेकिन याद रखिएगा साथियों, सबरी का जो आश्रम है वो शिवरी नारायण में है और सबरी मंदिर जो है खरौद में है, याद रखिएगा। इसके विशेष जो बिंदु है उस पर देखते हुए आपको नॉलेज भी मिल जाएगा। विशेष बिंदु जो है ईंट निर्मित सबरी मंदिर खरौद जांजगीर चांपा में स्थित है, जो केंद्र संरक्षित स्मारकों में शामिल हैं, जबकि माता सबरी आश्रम शिवरी नारायण में स्थित है, जहां भगवान राम ने माता सबरी के जूठे बेर खाए थे। तो याद रखिएगा साथियों, आपको कन्फ्यूजन हो सकता है यदि ये नहीं देखे रहते तो यदि आप पहले से पढ़ चुके हैं तो निश्चित रूप से आप पहले से जानते रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिरपुर के लक्ष्मण मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन ए है चंद्रगुप्त, ऑप्शन बी है वाष्टा देवी, ऑप्शन सी है हर्षगुप्त और ऑप्शन डी है महाशिवगुप्त बालार्जुन। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो उत्तर होगा वाष्टा देवी होगा। और विशेष बिंदु में इसको और अच्छे से समझते हैं। रानी वाष्टा देवी ने अपने पति हर्षगुप्त के स्मृति को चिरस्थायी बनाए रखने हेतु सातवीं सदी में लाल ईंटों से लक्ष्मण मंदिर का निर्माण कार्य प्रारंभ कराया, जो महाशिवगुप्त बालार्जुन के काल में पूर्ण हुआ। यह मंदिर महासमुंद जिले के सिरपुर में स्थित है। याद रखिएगा साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं और अन्य बिंदु। सिरपुर में बौद्ध, हिंदू व जैन मंदिरों के मठ, स्मारक और मंदिर हैं, जिनमें प्रमुख है लक्ष्मण मंदिर, आनंद प्रभु कुटी विहार, स्वास्तिक विहार, गंधेश्वर महादेव मंदिर एवं बालेश्वर महादेव मंदिर। याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है साथियों कि गंधेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है, तो इसका भी जो उत्तर होगा वो सिरपुर ही होगा। याद रखिएगा साथियों। और यहाँ जो है मुख्य रूप से बौद्ध, हिंदू और जैन मंदिरों के मठ, स्मारक और मंदिर है। विशेष रूप से देखा जाए स्वास्तिक विहार जो है बौद्ध केंद्र के नाम से जाना जाता है। आगे हम इससे बनने वाले क्वेश्चन भी देखने वाले हैं। तो मुख्य रूप से लक्ष्मण मंदिर, आनंद प्रभु कुटी विहार और स्वास्तिक विहार, गंधेश्वर महादेव मंदिर एवं बालेश्वर महादेव मंदिर, इन सभी को याद रखिएगा, क्योंकि ये सभी जो मुख्य मंदिर है, मुख्य जो पर्यटन स्थल, मुख्य दर्शनीय स्थल है, वो सिरपुर में ही स्थित है। याद रखिएगा साथियों। आगे बढ़ते हैं। सिरपुर के पांडु वंश का प्रथम शासक कौन था? तो इसका आंसर जो है साथियों याद रखिएगा, इसका उत्तर है ऑप्शन सी है उदयन, जो cgvyapam केमिस्ट 2016 में पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं साथियों। इस राज्य में स्वास्तिक विहार संबंधित है। ऑप्शन अभी आप लोग ऊपर देखे भी हैं कि बौद्ध केंद्र के जो है संबंधित है, बौद्ध केंद्र से संबंधित है, जो आ, देखा जाए तो सिरपुर में स्थित है। और ये जो है साथियों cgvyapam आर आई 2015 में पूछा जा पूछा जा चुका है। और इसका जो विशेष बिंदु है स्वास्तिक विहार, आनंद कुटी विहार, सुरंग टीले, सिनसुई बौद्ध विहार सिरपुर महासमुंद जिले में स्थित है, जो बौद्ध धर्म से संबंधित। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों। प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था, जिसका उल्लेख रामायण और महाभारत दोनों में मिलता है? तो याद रखिएगा साथियों, इसमें जो ऑप्शन बी दिखाई दे रहा है दक्षिण कौशल, इसी के नाम से जाना जाता था प्राचीन काल में छत्तीसगढ़ को। याद रखिएगा, जो रामायण और महाभारत दोनों में मिलता है जिनका उल्लेख दक्षिण कौशल, ये बहुत बार अलग अलग तरीके से पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा। और वही अगर ऑप्शन सी देखें तो ऑप्शन सी भी महत्वपूर्ण है साथियों, दंडकारण्य। तो दंडकारण्य जो है छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग को दंडकारण्य के नाम से जाना जाता था प्राचीन समय में, तो ये भी याद रखिएगा। दो महत्वपूर्ण जो नाम है, दक्षिण कौशल, एक तो छत्तीसगढ़ को प्राचीन समय में जाना जाता था दक्षिण कौशल के नाम से, और बस्तर को दंडकारण्य के नाम से जाना जाता था। आगे बढ़ते हैं, माता कौशल्या मंदिर है, माता कौशल्या मंदिर कहाँ स्थित है? तो याद रखिएगा रायपुर से कुछ दूरी पर है साथियों, रायपुर के पास ही है। तो चंदखुरी के नाम से एक जगह है जहाँ पर माता कौशल्या मंदिर है, याद रखिएगा, ये पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं, वनवास काल में भगवान राम का इस राज्य में निम्नलिखित स्थान से प्रवेश माना जाता है। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा हर चौका होगा। यदि आप पढ़ चुके होंगे तो आपको निश्चित रूप से मालूम होगा कि हर चौका जो जगह है वो जो है कोरिया ज़िले में आता था, जबकि अब जो नए जिला बना है भरतपुर चिरमिरी मनेंद्रगढ़, वहाँ पर आता है। तो याद रखिएगा साथियों, ये इसका अगर विशेष बिंदु देखेंगे उसमें और क्लियर हो जाएगा। प्रवेश द्वार भगवान राम ने छत्तीसगढ़ में सीतामढ़ी हरचौका से प्रवेश किया था। भरतपुर के पास स्थित यह स्थान मवई मवई नदी के तट पर है। यहाँ गुफानुमा सत्रह कक्ष है जहाँ रहकर श्री राम ने शिव की आराधना की थी। और याद रखिएगा साथियों, हरचौका को सीता के रसोई के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी एक विशेष जो है नाम है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ में राम वन गमन पथ की कुल लंबाई कितनी है, ये भी पूछा जा चुका है साथियों। ऑप्शन सी जो है इसका आंसर है 2260 किलोमीटर जो है इसका उत्तर है, याद रखिएगा। जो राम वन गमन पथ के लिए जो है निर्माण कार्य के लिए बनाया गया, संरक्षित किया गया, और राम वन गमन पथ जो है छत्तीसगढ़ में कुल कितने किलोमीटर है पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा 2260 किलोमीटर है। आगे बढ़ते हैं, राम वन गमन पथ पर्यटन परिपथ विकास के अंतर्गत कितने स्थल विकसित किए जा रहे हैं, तो याद रखिएगा पहले चरण में 10 स्थानों को विकसित किए जा रहे हैं, याद रखिएगा। और यह cgvyapam वी एफ एम 2021 में पूछा जा चुका है। और वही देखिए, छत्तीसगढ़ सरकार ने राम वन गमन पथ के अंतर्गत कितने स्थलों को चिन्हित किया है, तो याद रखिएगा साथियों 75 जगहों को चिन्हित किया है छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा। जहाँ जहाँ विशेष जगह है राम वन गमन पथ का, उसको जो है विकसित किया जाएगा, तो 75 जगहों को चिन्हित किया गया है। आगे बढ़ते हैं, राम वन गमन पथ में मुख्य बिंदु जो है याद रखते हैं, घोषणा जो है इनको राम वन गमन पथ बनाने के लिए घोषणा हुआ 22 नवंबर दो हज़ार बाईस, ए, दो हज़ार उन्नीस। शुभारंभ जो हुआ 7 से 9 अक्टूबर 2021 को। प्रथम चरण में चयनित स्थल जो है 10 है, याद रखिएगा। द्वितीय चरण में चयनित जो स्थल है वो 42 है, और कुल लंबाई जो है याद रखिएगा 2260 किलोमीटर। छग के कितने स्थलों से गुजरे हैं तो वो 75 जगह हैं। और आधार किसको लिया गया है ये राम वन गमन पथ को मानने का, तो मन्नूलाल यदु दंडकारण्य रामायण से और वही डॉक्टर हेमू यदु छग पर्यटन में राम वन गमन पथ से जो है आधार लेके इसको चिन्हित किया गया है। आगे बढ़ते हैं, प्राचीन छत्तीसगढ़ में किस राजवंश के शासकों ने त्रिक त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो उत्तर होगा, इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी है, सोमवंश जो है, सोमवंश जो है त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी। आगे बढ़ते हैं साथियों, छग में छत्तीसगढ़ में कलचुरी वंश की दो शाखाएं कौन सी थी? तो याद रखिएगा दो शाखाएं रतनपुर कलचुरी और रायपुर कलचुरी जो है दो प्रमुख शाखाएं थी कलचुरी वंश की। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों। इस राज्य में कलचुरी वंश की प्रथम राजधानी थी। तो याद रखिएगा साथियों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है। cgvyapam में PDEO 2016, ADEO 2012, cgvyapam ESC 2022 और cgvyapam commerce lecturer 2023 में पूछा जा चुका है, जिसका जो है आंसर तुम्माड़ है। याद रखिएगा, इस राज्य में जो कलचुरी वंश की प्रथम राजधानी थी वो तुम्माड़ है। आगे बढ़ते हैं, इसमें जो विशेष जो बिंदु है उसको भी जान लेते हैं। राजधानी जो है और स्थापित करने वाले शासक दोनों जानते हैं। तुम्माड़ राजधानी स्थापित करने वाले शासक कलिंग राज थे और कलचुरी शासन के जो है कलचुरी वंश के प्रथम शासक जो है कलिंग राज ही है, याद रखिएगा। और रत्नपुर जो है दूसरी राजधानी बना और उसके जो स्थापित करने वाले शासक है रत्नदेव प्रथम। और छुरी कोसगई जो है बाहरेंद्र साय जो है छुरी कोसगई जो है तीसरी राजधानी है और इसके इसे स्थापित करने वाले बाहरेंद्र साय जी हैं। तो ये तीन जो है कलचुरी वंश के महत्वपूर्ण राजधानी और महत्वपूर्ण शासक हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने इस राज्य में सबसे लंबी अवधि तक शासन किया? तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए है सरबपुरी, ऑप्शन बी है नल, ऑप्शन सी है पांडु और ऑप्शन सी है कलचुरी। तो निश्चित रूप से साथियों कलचुरी जो शासन है, कलचुरी शासन जो है, कलचुरी राजवंश जो है इस राज्य में सबसे लंबी अवधि तक शासन किया, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। पूछा जा चुका है साथियों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस राज्य में कलचुरी वंश के शासन का संस्थापक इनमें से कौन सा है? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा, कलिंग राज होगा। ऑप्शन ए जो है, ऑप्शन ए जो है साथियों इसका आंसर होगा। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत बार पूछा जा चुका है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, तुम्माड़ से शासन करने वाला अंतिम कलचुरी शासक कौन था? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, तुम्माड़ से शासन करने वाला अं-, अंतिम कलचुरी शासक जो है रत्नदेव रत्नराज फर्स्ट है। याद रखिएगा, रत्नराज फर्स्ट है।
बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, इसका जो विशेष बिंदु है उस पर और फोकस करते हैं। तुम्माण राजधानी से कलिंगराज, कमलराज और रत्नदेव फर्स्ट ने छत्तीसगढ़ पर आ, शासन किया। रत्नदेव ने अपनी राजधानी तुम्माण से रत्नपुर स्थानांतरित कर दी। उपरोक्त तथ्यों से स्पष्ट है कि रत्नदेव ने रत्नदेव फर्स्ट तुम्माण से शासन करने वाला अंतिम शासक था। तो यहाँ पर साथियों देखा जाए तो रत्नराज फर्स्ट लिखा चुका है, यही मैं थोड़ा रुक भी गया था, ये मेरे द्वारा प्रिंट करने के टाइम जब मैं टाइप कर रहा था तो ज़रूर रत्नराज हो गया होगा। तो याद रखिएगा ये रत्नदेव फर्स्ट है जो देखा जाए तो तुम्माण राजधानी से अंतिम शासक है शासन करने वाला। आगे बढ़ते हैं, इस राज्य के कहाँ पर स्थित किले को गज किला कहा जाता है? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन डी होगा, रतनपुर को जो है गज किला के नाम से जाना जाता है। पूछा जा चुका है cgvyapam पटवारी में और cgvyapam टेट सेकेंड 2022 में ही पूछा गया है। तो रतनपुर किले को गज किला का गज किला भी कहा जाता है, जिसका निर्माण रत्नदेव प्रथम के द्वारा कराया गया था। इस किले में रावण की ऐसी मूर्ति संस्थित है जिसमें वह स्वयं का सिर काट रहा है। तो इस प्रकार साथियों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, इस राज्य के निम्नलिखित में किस कलचुरी राजा ने मुगल दरबार में उपस्थिति दी थी? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, cgvyapam टेट टू 2016 में पूछा जा पूछा जा चुका है कि किस कलचुरी राजा ने मुगल दरबार में उपस्थिति दी थी। तो याद रखिएगा वो ऑप्शन सी है, कल्याण साय जो है कलचुरी राजा जो है वो मुगल दरबार में उपस्थिति दी थी। भोरमदेव मंदिर का निर्माण जो है किस वंश के राजा के काल में हुआ था, निर्मित हुआ था? तो याद रखिएगा इसका जो उत्तर होगा साथियों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऑप्शन बी जो है इसका आंसर होगा फड़ी नाग वंश के समय जो है फड़ी नाग वंश के राजा के द्वारा यह निर्मित किया गया था भोरमदेव का मंदिर, जो साथियों देखा जाए तो कवर्धा अब कबीरधाम के नाम से जाना जाता है, उस जिले में है। जो भोरमदेव मंदिर जो है वो कवर्धा कबीरधाम जिले में है, स्थित है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, माँ दंतेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है? तो माँ दंतेश्वरी मंदिर आप सभी जानते होंगे, बहुत ही चर्चित जगह है, बहुत ही दर्शनीय स्थल है। तो ऑप्शन ए जो है इसका आंसर होगा दंतेवाड़ा होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, इस राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा शहर चौराहों का नगर के नाम से जाना जाता है? तो इस जो शहर में याद रखिएगा साथियों जगह जगह पर चौराहे हैं, चार राह हैं, तो इसलिए यहाँ पर बहुत कन्फ्यूजन भी हो जाता है, बहुत सारा चौक है इसलिए। तो चौराहों का नगर जो है साथियों जगदलपुर को कहा जाता है। cgvyapam एफ आई दो में पूछा जा चुका है। इस राज्य की राजधानी में दूधाधारी मठ की स्थापना किसने की? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी होगा, बलभद्र दास जो है इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, रायगढ़ जिले का सिंघनपुर किसके लिए प्रसिद्ध है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों, पूछा जा चुका है। यहाँ पर मैं लिखना भूल गया हूँ, लेकिन कोई ना कोई एग्जाम में आया हुआ है। ये जो है साथियों शैल चित्र के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। यहाँ पर जो है चट्टानों पर बहुत ही पुरातन जो है शैल चित्र बनाया गया है। तो याद रखिएगा शैल चित्र के लिए रायगढ़ के जिले, रायगढ़ जिले का सिंघनपुर जो है शैल चित्र के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। आगे बढ़ते हैं, चितवा डोंगरी का गुफा कौन से जिले में है? तो याद रखिएगा साथियों, चितवा डोंगरी का गुफा बालोद जिले में है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बुक में आपको बहुत सारी किताब में राजनांदगांव दिया है, लेकिन साथियों वर्तमान में डाटा संशोधित हो गया है। निश्चित रूप से वास्तविक में देखा जाए तो बालोद जिले में ही उपस्थित है, इसलिए याद रखिएगा। ये रही साथियों जो छत्तीसगढ़ के इतिहास से SUPER 30 क्वेश्चन, और जो स्क्रीन में सबसे पहले देखें उसके, उसके, उसको मिलाकर देखा जाए तो 31 जो क्वेश्चन हम लोग देखें, कहीं ना कहीं साथियों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके भर्ती के लिए बहुत ही यह जो है अच्छा साबित होने वाला है। इसलिए इसको आप यदि बार बार रिपीट करके भी देखते हैं तो इसके लिए आपको बहुत ही प्रैक्टिस होने वाला है। इस प्रकार साथियों आने वाले video में हम फिर से सिलेबस के अनुसार अन्य टॉपिक पर हम जो है video लाने वाले हैं। इसलिए साथियों video को शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब तो करना नहीं भूलिएगा हमारे चैनल को, और देखते रहिए आपका अपना चैनल TEACHERSHIP। धन्यवाद साथियों।